सूप्रभाद बच्चो अर्थात गुड मॉनिंग आप सभी बच्चे केजी से स्वर और व्यंजन सीख कर आए हैं आज क्लास वान में आपकी पहली हिंदी क्लास होने जा रही है इस साल आप सब का परिचे मात्राओं से होने जा रहा है आज मैं आप सब का परिचे आपकी मात्रा से करवाओंगी आप इस स्वर आ से तो परिचित होंगे लेकिन इसका चिन कैसा होता है आएए देखे तो देखा ये है इसका चिन कितना आसान लेकिन हमें मात्राओं को पढ़ना बहुत जरूरी होता है बच्चों मात्रा जिस भी अक्षर के साथ जुड़ती है उसकी दोस्त बन जाती है इसलिए मात्रा और अक्षर को हमेशा साथ में पड़ा जाता है आईए देखें और समझें ये है अक्षर क इसमें लग गई आ की मात्रा तो क्या बना? का ये है अक्षर क आ की मात्रा तो बन गया खा, अब है अक्षर ग, इसमें जुड़ी आ की मात्रा बन गया गा, अब है अक्षर न, इसमें लगी आ की मात्रा बना ना, अब इसके बाद हम लेंगे अक्षर च, इसमें भी जब जोड़ी हमने आ की मात्रा तो बन गया चा,